नमस्कार दोस्तों, हम Rahul Raj, आप देख रहे हैं Technical Bia चैनल। तो चलिए इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं फ्रेंड्स कि bihar police constable का जो कि पीईटी का एडमिट कार्ड कब जारी किया जाएगा और कब से आप लोग का फिजिकल होगा उसका डेट जारी कर दिया गया है। मैं आप लोग को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए, कहीं भी स्किप मत कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बता देते हैं कि कब से आप लोग का फिजिकल लिया जाएगा और कब आप लोग का एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देख सकते हैं जो कि केंद्रीय चयन परिषद से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, मैं आप लोग के सामने यहाँ पे ओपन कर चुका हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, थ्री नंबर में यहाँ पे लिखा हुआ है, जो कि आप लोग भी देख सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स लिखा हुआ, उपरोक्त चयनित अभ्यर्थी की शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी दिनांक 28 जनवरी 2022 से आयोजित की जाएगी। जो कि यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स लिखा हुआ है साफ साफ, 28 जनवरी से आप लोग का शारीरिक परीक्षा यानी कि फिजिकल होगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पे शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी हेतु प्रवेश पत्र दिनांक 5 जनवरी 2022 को जारी कर दिया जाएगा परिषद के वेबसाइट पे, इस वेबसाइट पे। ओके फ्रेंड्स, तो आप लोग का एडमिट कार्ड पीईटी के लिए, फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड जो कि आप लोग का यहाँ पे 5 जनवरी को परिषद की वेबसाइट पे जारी कर दिया जाएगा। इस वेबसाइट से आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पे bihar police टैब पर उपलब्ध रहेगी, यानी कि इस वेबसाइट के ऊपर आप लोग का एडमिट कार्ड उपलब्ध हो जाएगा 5 जनवरी को। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स लिखा है, जो अभ्यर्थी किसी कारणवश अपना ई प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं कर सकेंगे वे दिनांक 24/1/2022 एवं 25/1/2022 को केंद्रीय चयन परिषद के बैंक हार्डिंग रोड सचिवालय हॉल्ट के निकट पटना, इतना इतना पिन कोड है, स्थित कार्यालय से पूर्वाह्न 10 बजे से लेकर संध्या 5 बजे तक डुप्लीकेट प्रवेश पत्र अपने खर्च पे प्राप्त कर सकेंगे। स्पष्ट किया जाता है कि कोई भी प्रवेश पत्र डाक द्वारा प्रेषित नहीं किया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद चलिए नीचे आते हैं। नीचे में देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा हुआ है 4 नंबर में, चयनित अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी के तिथि, समय एवं स्थान सूचना प्रवेश पत्र पर दर्ज रहेगी। ओके फ्रेंड्स, तो आप लोग का जो एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा फिजिकल के लिए, उसी पे आप लोग का जो पीटी होगा उसका स्थान कहाँ है, टाइम क्या है, सारा चीज़ उसमें ही रहेगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद चलिए नीचे आते हैं, 5 नंबर में देखते हैं क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, लिख शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी में निर्धारित तिथि को प्रत्येक अभ्यर्थी का निम्नलिखित होना अनिवार्य है, अन्यथा वे अयोग्य माने जाएंगे और उन्हें दूसरा अवसर नहीं दिया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान ही अभ्यर्थियों के दस्तावेजों की जांच भी की जाएगी, इसके लिए कोई दूसरा अवसर नहीं दिया जाएगा। तो बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, जब आप लोग का शारीरिक परीक्षा होगा उसी टाइम आप लोग का डॉक्यूमेंट जो है उस टाइम वेरिफिकेशन किया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अगर आप लोग पीटी में छूट जाते हैं, नहीं जा पाते, तो आप लोग को कोई दूसरा अवसर नहीं दिया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ नीचे आते हैं। चलिए नीचे देख सकते हैं फ्रेंड्स क्या लिखा हुआ है, यहाँ छः नंबर में देख सकते हैं फ्रेंड्स, जो कि यहाँ लिखा हुआ है शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी की तिथि पर सभी अभ्यर्थी निर्दिष्ट समय पर अपने प्रवेश पत्र तथा निम्नांकित मूल्य प्रमाण पत्रों तथा उनकी एक सेट स्वप्रमाणित छायाप्रति के साथ उपस्थित रहेंगे। यहाँ पे बताया जा रहा है कि जहाँ पे आप लोग का पीटी का स्थान दिया जाएगा, ओके फ्रेंड्स, वहाँ पे प्रवेश पत्र के साथ मूल प्रमाण पत्र के साथ जितने भी आप लोग के दस्तावेज हैं सभी के साथ आप लोग को एक हार्ड कॉपी, आप लोग को एक फोटो कॉपी करवाना, वहाँ पे स्वप्रमाणित आपको करना है, यानी कि सभी पे मार्कशीट, एडमिट मार्कशीट जितना भी आप लोग का डॉक्यूमेंट होगा फोटो कॉपी के नीचे आप लोग को सेल्फ अटेस्टेड कर देना है। ओके फ्रेंड्स, एक सेट कर लेना तैयार। उसके बाद चलिए बता देते हैं आप लोग को क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा वहां पे ले जाने में। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक नंबर में आप लोग को बता देना हूँ, वैध फोटो युक्त पहचान पत्र, जैसे कि आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस। तो आप लोग वोटर आईडी कार्ड या आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकते हैं, ये तीनों में से कोई एक ले जाना है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा नंबर में इंटरमीडिएट या समक्ष परीक्षा उत्तीर्ण या शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र दिनांक एक आठ दो हज़ार बीस तक या उनके पूर्व ही शैक्षणिक अर्हता मान्य होगी। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो एक आठ दो हज़ार बीस से पहले इंटर पास किए हैं वही स्टूडेंट को मान्य होगा यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे इंटर का मार्कशीट भी ले जाना है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, जो कि जन्म तिथि का प्रमाण पत्र, जैसे कि मार्कशीट टेंथ का, मैट्रिक मार्कशीट और यहाँ पे मूल्य प्रमाण पत्र। तो आपको इंटर और मैट्रिक का मार्कशीट और मूल प्रमाण पत्र भी लेके जाना है। उसके बाद यहाँ पे चौथा नंबर में देख सकते हैं फ्रेंड्स लिखा हुआ है समक्ष प्राधिकार द्वारा निर्गत जाति प्रमाण पत्र अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के कोटि, ओके, पिछड़ा वर्ग के कोटि, महिला अभ्यर्थियों, विवाहित और अविवाहित के प्रमाण जाति प्रमाण पत्र पिता के आधार पर निर्गत होने पर ही मान्य होगा। तो बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, जो स्टूडेंट एससी हैं, एसटी हैं और ओबीसी हैं, ईबीसी हैं, जो भी स्टूडेंट हैं, उन सभी को जो है सो जाति प्रमाण पत्र लेके जाना है। और बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, जो महिला अभ्यर्थी हैं उनके लिए मैं एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि अगर आप विवाहित हैं या अविवाहित हैं, तो अगर विवाहित हैं तो आप अपने नैहर यानी कि आप अपने पिता के स्थान पे ही अपना जाति प्रमाण पत्र बनाएंगे, वही वहाँ पे मान्य माना जाएगा, नहीं तो आपका वहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए आगे की प्रोसेस बताते हैं। तो चलिए आगे क्या रिक्वायरमेंट किया गया है मैं आप लोग को बता देता हूँ, स्टेप बाय स्टेप वीडियो पे बने रहिए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। उसके बाद चलिए यहाँ पे बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, पाँच नंबर में जो यहाँ पे लिखा हुआ है क्रीमी लेयर में यानी कि ईबीसी और ओबीसी में जो स्टूडेंट यहाँ पे फिलअप किए होंगे उसके लिए मैं बताना चाहूँगा। देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ क्रीमी लेयर में नहीं आने संबंधित प्रमाण पत्र।
यहाँ पे देख सकते हैं, पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए क्रीमी लेयर रहित एनसीएल प्रमाण पत्र महिला अभ्यर्थियों विवाहित और विवाहित के क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र पिता के आधार पर ही निर्गत होने पर ही मान्य होगा। तो बताना चाहूँगा जो भी छात्र छात्राएं हैं, अगर उनका शादी भी हो चुका है, जो भी महिला छात्र हैं, अगर उनका शादी हो गया तो वो अपने पिता के स्थान पर ही, अपने पिता के पता पे ही वो अपना ओबीसी या ईबीसी बनवाएंगे, तभी मान्य होगा, नहीं तो नहीं होगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पे आठ नंबर छः नंबर में देखते हैं, बिहार राज्य के अस्थायी निवासी होने संबंधित प्रमाण पत्र सभी आर्थिक कोटि अभ्यर्थी के लिए, यानी कि अपना निवास प्रमाण पत्र भी लेके जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अगला स्टेप बताते हैं क्या है। सात नंबर में यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स लिखा हुआ है, जिन अभ्यर्थियों में कोरोना संक्रमण के लक्षण पाए जाएंगे उन्हें शारीरिक दक्षता परीक्षा में भाग लेने की अनुमति नहीं दी जाएगी। यानी कि जिस स्टूडेंट को कोरोना होगा उस स्टूडेंट को यहाँ पे जो है सो फिजिकल में नहीं होगा, मान्य नहीं होगा, उसे हटा दिया जाएगा, डेट अलग दिया जाएगा, हो सकता है। ओके फ्रेंड्स, लेकिन अभी पूरा यहाँ पे डिक्लेरेशन नहीं किया गया है। ओके फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पे लिखा हो उनको अनुमति नहीं दी जाएगी फिजिकल में। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आठ नंबर में लिखा हुआ है, कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए अभ्यर्थी सोशल डिस्टेंस का पालन करेंगे, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे सैनिटाइजर ये सब लगाना पड़ेगा और अपना पानी, फूल, फल फूल जो भी होगा आप लोग अपने साथ ही ले जाएंगे, अलग से वहाँ पे खरीद के नहीं खाना। यहाँ पे सारा चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स नौ नंबर में यहाँ पे दर्शाया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं सभी योग्य उम्मीदवार को विज्ञापन संख्या इतना में वर्णित सभी शर्तों प्रावधानों को पूरा करना अनिवार्य होगा। अर्हता या अन्य किसी आधार पर किसी भी चरण में अप्राप्त पाए जाने पर अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you for watching.